Hello everyone, welcome to my channel learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देखिए इस वीडियो में ये जो बलगम है, जब भी आपको खांसी होती है तो खांसी के बाद आपको गले में बार-बार बलगम जमा हो जाना और आपकी जो नाक है वो बहती हुई है या फिर भरी हुई नाक है, बार-बार गला साफ करने का मन हो रहा है। जाहिर है कि आपके गले में बलगम जमा हो गया है तो आप बार-बार जो है वो अपना गला साफ करते हो और आपको गीली खांसी है या फिर छाती में कफ जमा हो जाना, तो कफ निकालने का आप प्रयत्न कर रहे हो या फिर ट्राई कर रहे हो। तो ये जो सभी सिम्टम्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि आपको बलगम की समस्या हो सकती है। तो चलिए सीखते हैं आज का डिटेल वीडियो बलगम पे। Myself Miss Fayeja Zakhwala, I am pharmacist and assistant professor. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर कि बलगम का इलाज क्या है। समझेंगे कि बलगम क्या है, उसके symptoms, causes, diagnosis, treatment and medicine options. तो ये जो सारे चैप्टर्स हैं वो आज हम वन बाय वन आज के हमारे वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। तो चलिए समझते हैं अब बलगम के बारे में। तो सबसे पहले बलगम को समझे तो गीली या छाती वाली खांसी तब होती है जब बलगम या कफ, और उसे हम फ्लेगम कहते हैं और थूक भी कहते हैं, जो कि बलगम को पैदा करता है, तो उसे हम बलगम कहते हैं। तो जब भी आपको बलगम होता है तो वो कैसे पता चलेगा? आपके थूक के अंदर फ्लेगम और कफ जमा हो जाएगा, तो उसे हम गीली खांसी भी कह सकते हैं। कई स्थितियों में अधिक बार खांसी हो सकती है। तीन सप्ताह से कम समय तक रहने वाली खांसी एक तीव्र खांसी है। और हम समझें तो खांसी एक सामान्य प्रतिवर्त क्रिया है जो हमारे गले से बलगम या बाहरी जलन को साफ करती है। जबकि हर कोई समय समय पर अपना जो गला है वो साफ करता रहता है, लेकिन आपके गले में जब भी बलगम जमा हो जाता है तो आपको फोर्सफुली उसे बाहर निकालने का ट्राई करते हैं। नींद से जागने और बात करने समय भी आपको इसके जो लक्षण हैं वो अक्सर दिखते हैं। तो आप यहाँ पे इस तरीके से इस वीडियो में देख सकते हैं कि जब भी आप बात कर रहे हैं या फिर आप सोए हुए हैं तो उस दरमियान भी आपको ऐसा फील होता है कि गले में जो है वो बलगम अटक गया है। सामान्य सर्दी के संक्रमण के बाद गीली खांसी अंतिम लक्षण हो सकता है। जब भी आपको नॉर्मल कंडीशन में सर्दी या खांसी, जुकाम है वो रहता है तो वो एक ऐसा स्टेज ले लेगा जिससे आपको गले में और छाती में बलगम जमा हो जाएगा और कफ जमा हो जाएगा। अब हम बलगम के बारे में समझे तो जब भी बलगम छाती में जमा हो जाता है, हमारे फेफड़ों में, हमारे लंग्स में जमा हो जाता है, तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका मैक्सिमाइज किया हुआ है। तो ये जो हमारी ब्रोंकियल वॉल है वो बलगम के कारण छोटी हो जाती है, तो उससे आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ भी हो सकता है।
तो यहाँ पे देखिए आप, ये जो हमारी ब्रोंकियल्स है उसमें आप देखिए यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर का है वो बलगम है। तो इस तरीके से बलगम का जमा हो जाना। तो अब हम इसके सिम्टम्स के बारे में जानें कि अगर किसी को बलगम जमा हो गया है, कफ जमा हो गया है, तो वो कैसे पता चलेगा, उसके क्या क्या लक्षण दिखते हैं। तो सबसे पहला जो है वो रनी नोज, यानी कि बहती या भरी हुई नाक। नाक में आपको ऐसा लग सकता है कि आपकी नाक में कफ जमा हो गया है, बलगम जमा हो गया है। बार बार गला साफ करने की इच्छा होती है, खांसी में आपको खून आ रहा है, या फिर गले में खराश रहना और सोरनेस ऑफ थ्रोट, स्वर बैठ जाता है आपको, खांस खांस के आपका गला जो है वो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन आ सकती है और उसके कारण आप प्रॉपर तरीके से बोल नहीं पा रहे हो, जिसके कारण आपका जो गला है वो बैठ जाता है। खरखराहट और खांस और सांस की तकलीफ होना, तो ब्रीथिंग डिफिकल्टी हो सकती है। मुंह में बलगम के कारण आपको खट्टा स्वाद लगता है। तो ये सिम्टम्स रहते हैं। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से ये जो बुक है वो पूरी कलर प्रिंटेड बुक रहती है। तो आप हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना चाहते हैं तो आप ये जो हमारी बुक है इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करके अपना बुक ऑर्डर करवा सकते हो। तो इसकी प्राइस आपको रुपीज सेवन फोर्टी नाइन रहेगी। चलिए अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं और समझते हैं उसके कॉजेस, किस कारण से बलगम जो है वो जमा हो सकता है। सबसे पहला कारण है वायरल इन्फेक्शन। तो वायरल इन्फेक्शन के कारण भी आपको बलगम हो सकता है। उसके बाद है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अगर कोई बैक्टीरिया आपकी बॉडी में एंटर करता है तो उसके कारण भी आपको बलगम हो सकता है। सामान्य सर्दी जुकाम भी आपको बलगम करवा सकता है। तो आपका जो सर्दी खांसी का जो फेज है वो ज़्यादा चल रहा है तो उस फेज में आपको ये जो बलगम रह सकता है। उसके बाद है जी ई आर डी डिजीज, तो गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। आप यहाँ पे देखिए ये जो है वो स्टमक में से यहाँ पे ऊपर की ओर जा रहा है, जिसके कारण आपको वहाँ पे बलगम भी हो सकता है और आपको खांसी हो सकती है। या फिर अस्थमा जैसी कंडीशंस होना, तो अस्थमा में आप देखिए ये जो लाइनिंग्स है वो इसका जो डायमीटर है वो छोटा होता जाता है, जिसके कारण आप प्रॉपर तरीके से ब्रीथ नहीं ले पाते हो। तो ये जो है वो लंग रिलेटेड सिम्टम्स हैं। अब न्यूमोनिया के बारे में जानें तो न्यूमोनिया भी एक ऐसी कंडीशन है जो कि आपकी बॉडी में, आपके लंग्स में बलगम जमा करवा सकता है। देन ब्रोंकाइटिस, तो ब्रोंकाइटिस में आप यहाँ पे देखिए ये जो है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, तो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के सिम्टम्स में यहाँ पे ये जो डायमीटर है वो छोटा हो जाता है। छोटा होने के कारण ये जो है बलगम वो इसे थिक तरीके से रहता है, यानी कि गाढ़ा हो जाता है, तो उसके कारण भी आप ब्रीथिंग नहीं ले पा रहे हो।
या फिर फेफड़ों में घाव हो जाना, तो फेफड़ों में आपको कई बार ऐसा है कि वहाँ पे चोट लगने के कारण हमारे जो लंग्स है वो डैमेज हो गए हैं और आप ज़्यादातर मात्रा में सिगरेट पी रहे हो तो ज़्यादा सिगरेट पीने से भी आपको बलगम हो सकता है। आपको कई बार ऐसा है कि एलर्जिक रिएक्शंस है, तो एलर्जी रिएक्शन से भी आपको ये जो है बलगम वो हो सकता है। आपको सीजनल एलर्जी है या फिर कोई फूड ले रहे हो या फिर किसी चीज़ की डस्ट की, मिस्ट की, इस तरह से कोई एलर्जी रिएक्शन है तो एलर्जी के सिम्टम्स से भी आपको बलगम जमा हो सकता है। उसके बाद है एटमॉस्फेयर चेंजेस, यानी कि वातावरण में बदलाव होना। जैसे ही ऋतु चेंज होती है तो उसके कारण ये बलगम आपकी बॉडी में एंटर हो सकता है। जैसे जैसे कि अगर हम समझे तो अभी विंटर की सीज़न चल रही है तो विंटर के सीज़न में कभी ऐसा होता है कि कभी ठंड लग रही है या फिर कभी गर्मी लग रही है, तो ये जो वातावरण चेंजेस है, ये जो सीजनिंग चेंजेस है, उसके कारण भी आपकी बॉडी में बलगम जमा हो सकता है। और हम जाने तो सीओपीडी, तो क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, तो आप यहाँ पे देखिए ये जो एयर एंट्रैपमेंट है वो एयर सेक्स को डैमेज कर देते हैं, जिसके कारण आपको सीओपीडी हो सकता है। अब जाने कि बलगम का निदान कैसे कर सकते हैं, इसके रीजंस कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो रीजन फाइंड करने का तरीका है वो है पेशेंट काउंसलिंग। तो पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक कीजिए। पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक करने से आपको पता चल सकता है कि पेशेंट को कोई एलर्जी है या फिर उसने ऐसा कोई फूड खाया है या फिर उसकी रिसेंट कोई ऐसी हिस्ट्री रही है जिसके कारण उसको बलगम हुआ है। और उसका फिजिकल एग्जामिनेशन, यानी कि वहाँ पे थ्रोट का एरिया है, गले का एरिया है, तो वहाँ पे किस तरीके से बलगम है, वायरल डिजीज़ है, बैक्टीरियल डिजीज़ है, तो वो एग्जामिनेशन आप करवा सकते हैं। अब साइन एंड सिम्टम्स बेस, तो पेशेंट के क्या क्या कंडीशंस है, उसके क्या क्या साइंस दिखते हैं, उसके क्या क्या सिम्टम्स दिखते हैं, उसके अकॉर्डिंग चेक किया जाता है। देन ब्रोंकोस्कोपी, अगर किसी के लंग्स में ज़्यादा बलगम जमा हो गया तो ये जो ब्रोंकोस्कोपी है, यहाँ से आप देखिए ये जो माइक्रोस्कोप है वो लंग्स के अंदर डालते हैं। लंग्स के अंदर डालने के बाद वहाँ की फोटोग्राफ्स लेते हैं और चेक करते हैं। देन बायोप्सी, बायोप्सी में आप यहाँ पे देखिए फ्लूइड इन प्लूरल स्पेस, तो वहाँ पे बलगम जमा हो जाना, जिसके कारण बायोप्सी से भी हम ये जो फ्लूइड है वो बाहर निकाल सकते हैं। तो ये एक अनदर डायग्नोसिस है। देन लंग्स का एक्सरे, तो एक्सरे से भी पता चल सकता है कि आ, कितना बलगम फैला हुआ है। देन इकोकार्डियोग्राम, तो ईकेजी से भी आ, ये फाइन हो सकता है। अब हम देखें कि स्पूटम टेस्ट, तो स्पूटम टेस्ट में क्या होता है, तो आप यहाँ पे देखिए जब भी हमारी सलाइवा यानी कि जो थूक है हमारा वो कैसा होना चाहिए, थिन एंड वाटरी। अगर उसमें बलगम है तो वो जो है वो थिक और स्टिकी हो जाएगा और उसका जो कलर है वो स्लाइटली चेंज हो जाएगा। तो उसे हम स्पूटम टेस्ट करते हैं तो उसका भी एक आइडेंटिफिकेशन होता है कि बलगम कितना गाढ़ा है।
नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको अगेन बताना चाहूँ तो हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से ये जो बुक है वो पूरी कलर प्रिंटेड बुक रहती है। ये पीछे की साइड और ये आगे की साइड, आप साइड व्यू भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमारी ये जो बुक है वो आपको आएगी। तो आपको हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना है तो आप ये जो हमारी बुक है वो इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करके अपनी जो बुक है वो ऑर्डर करवा सकते हो। तो इसके लिए आपको 749 पे करने होंगे। अब ट्रीटमेंट ऑप्शंस के बारे में जानें कि इसको ट्रीट कैसे किया जाता है, ये जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कैसे करना है। तो इसको ट्रीट करने के लिए Medicine सजेस्ट की जाती है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे क्लासेस हैं जैसे कि एक्सपेक्टोरेंट और bronchodilators, demulcent, mucolytics, antitussive, herbal medication and homeopathic medications. तो ये जो मेडिकेशंस है वो स्पेशली पेशेंट को बलगम ट्रीट करने के लिए हेल्पफुल रहते हैं। अब Medicine ऑप्शन के बारे में जानें कि कौन-कौन से Medicine ऑप्शंस हैं जो कि बलगम में मेनली पेशेंट को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो यहाँ पे है सिप्ला की कॉफसिल्स कफ सिरप। तो ये जो है वो पेशेंट को दिन में फाइव एम एल दो से तीन बार लेने की होती है। देन कॉफसिल की वेट कफ सिरप आती है, वेट यानी कि बलगम जमा होता है, तो बलगम को बाहर निकालने के लिए वेट कफ सिरप आती है। तो इसका भी सेम तरीके से आपको यूज है, फाइव एम एल दिन में दो से तीन बार। देन एलन की वसाका, तो वसाका ये जो है वो homeopathi medicine है, तो होम्योपैथिक Medicine में का भी सेम तरीके से यूज रहेगा, फाइव एम एल दिन में दो से तीन बार। नाउ हिमालया कॉफलेट, तो कॉफलेट जो है वो बहुत अच्छी Medicine है। इसमें आप यहाँ पे देखिए हनी और तुलसी के लीव्स का एक्सट्रैक्ट आता है, तो उसके लिए ये जो डोज है वो भी सेम रहेगा। देन हिमालया वसाका सिरप, तो इसमें वसाका लीव्स अच्छी तरीके से उसकी प्रॉपर्टीज देता है, तो ये भी सेम तरीके से यूज है। देन उसके बाद चरक कंपनी की बात करें तो चरक का कॉफोल एस एफ, तो ये आयुर्वेदिक सिरप है। तो आयुर्वेदिक सिरप जो है वो पेशेंट को इस डोज में दिया जाता है। अब बात करें टैबलेट्स में, तो टैबलेट्स में यहाँ पे देखिए डेरीफाइलिन ओडी, ओडी यानी कि दिन में एक बार, तो इसका डोज कितना है 300। तो पेशेंट को ये जो है इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन कॉम्बिनेशन में प्रोलॉन्ग रिलीज टैबलेट रहती है, तो ये टैबलेट पेशेंट को single tablet per day prescribe की जाती है। अब बात करें एसिब्रोफाइलिन A B S R, S R यानी कि सस्टेन रिलीज, तो इसका भी सेम तरीके से यूज रहेगा दिन में एक बार। अब हम बात करें कि लोजेंजेस की, तो लोजेंजेस एक अच्छे फ्लेवर्ड आते हैं, तो ये कफ को सप्रेस करते हैं, कफ को रिलीफ करते हैं। तो तो ये जो स्ट्रेप्सिल्स चेस्टिक ऑफ लोजेंजेस है ये पैक ऑफ सिक्स आते हैं, यानी कि एक पैक में सिक्स आते हैं। तो ये जो सिक्स है वो पूरे के पूरे आपको पूरे दिन में एक से दो लोजेंजेस दो से तीन टाइम पर डे आपको कंप्लीट करने हैं, यानी ये ये जो है वो सिंगल डोज थेरापी रहेगी। आपको दिन में एक ही बार में छः के छः ये जो लोजेंजेस है वो खा जाने हैं। अब बात करें तो अगर किसी को एलर्जिक रिएक्शंस है तो एलर्जी से निकलने के लिए मोंटेल्यूकास्ट सोडियम एंड लिवोसेट्रिजिन के कॉम्बिनेशन है मोंटेक एलसी, तो ये जो है वो पेशेंट को एक टेबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार प्रिस्क्राइब की जाती है। देन टस्क्यू डी एक्स डी टी, तो ये जो है वो भी ब्लू क्रॉस की अच्छी Medicine है, तो ये भी पेशेंट को दिन में एक टेबलेट दो से तीन बार प्रिस्क्राइब की जाती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज एंड Medicine के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.